अगर आपका Tarot Occult में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल Tarot Card Reader बन सकते हैं, अपना करियर Tarot में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फर्स्ट जुलाई से लेकर सेवेंथ जुलाई तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रिडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है रिलीज, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो कुछ चेंजेस आ रहे हैं या फिर आप चाह रहे हैं, या तो कोई एंडिंग बिगनिंग हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये चेंजेस, ये एंडिंग बिगनिंग सब Aries के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि पुराने काम करने के तरीके को आप बदलना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस ऐसी हैं जहाँ पर आपको पुराने काम करने का तरीका बदलना पड़ रहा है। और देखिए ये सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल है जो मैं आपको दे रही हूँ। कुछ के लिए प्रोजेक्ट भी हो सकता है, कुछ के लिए टीम हो सकती है, कुछ के लिए जगह हो सकती है, कुछ के लिए जॉब हो सकती है। अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको आप चेंज करना चाह रहे हैं या फिर you know हो रही है, एंडिंग बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है। और बहुत सारे चांसेस हैं, इवन if पुरानी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, बॉदर कर रही हैं, आप let go नहीं कर पा रहे हैं, उनको रिलीज़ नहीं कर पा रहे हैं। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, जब तक आप पुरानी चीज़ों को let go नहीं करेंगे तब तक नई चीज़ें आपकी लाइफ में नहीं आ पाएंगी जो कि एक ग्रोथ और प्रोग्रेस आपकी लाइफ में ला सकती हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि you know आप अपनी पेस से, अपनी जो भी सिचुएशन है, सर्कमस्टांसेस हैं, उनको समझते हुए जितनी जल्दी पुरानी चीज़ों को आप एंड करेंगे, रिलीज़ करेंगे, स्पेशली जो आपको बॉदर कर रही हैं, उतनी ही जल्दी एक ग्रोथ और प्रोग्रेस आप लेकर आएंगे। तो अगर इस अंडरस्टैंडिंग में रहेंगे, इस चीज़ की एक एक्सेप्टेंस रखेंगे कि भाई जितनी भी आपकी अटैचमेंट है पुरानी चीज़ों के साथ या फिर जितना भी आपका कंफर्ट जोन है, क्योंकि कितनी बारी क्या होता है ना कि हमें पुरानी चीज़ें बॉदर कर रही होती है लेकिन हमारा कंफर्ट जोन होता है और उस वजह से हम नहीं उनको छोड़ पाते हैं। जब तक हम उनको छोड़ेंगे नहीं तब तक हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे।
मैं ये नहीं कह रही कि इस वीक आप खटाक से पुरानी चीज़ों को let go करें और नई चीज़ों को you know welcome करें, बट you know gradually आप इस चीज़ को समझते हुए, सिचुएशन और सर्कमस्टांसेस को अंडरस्टैंड करते हुए ज़रूर इस चीज़ को अप्लाई करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द वर्ल्ड का कार्ड है। द वर्ल्ड का कार्ड अगर हम लिटरली देखें तो आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड किसी चीज़ के होने की या फिर चाहने की बात करता है। अब देखिए ये भी सब एरीज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप out of the country travel करना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप वीज़ा you know apply कर रहे हैं या फिर इससे रिलेटेड जो भी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं उन पे आप फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है सिंपली आपकी प्लानिंग हो रही है, कुछ के लिए हो सकता है कि आपका कोई लव्ड वन या फिर कोई भी इंसान आउट ऑफ कंट्री रह रहा है, उनसे आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं। और दूसरी चीज़ ये कार्ड ये भी कहता है कि किसी चीज़ पे अगर आप बहुत टाइम से एफर्ट कर रहे थे, उसको कंप्लीट करना चाह रहे थे, तो कहीं वो भी इस वीक कंप्लीट होती हुई दिख रही है। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि कोई एक फेज़ पर्सनल फ्रंट में एंड होके एक नया फेज़ शुरू होता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट देखिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड किसी ना किसी लेवल पे एंडिंग बिगनिंग की बात करते हैं, एक you know नई शुरुआत की बात करते हैं। कहीं प्रोफेशनल फ्रंट में आपको थोड़ी सी डिफ़िकल्टी हो रही है पुरानी चीज़ों को let go करने में, और पर्सनल फ्रंट में कहीं बहुत ईजिली आप कर पा रहे हैं। और देखिए ये Weekly रीडिंग है तो बहुत बड़े कोई चीज़ें नहीं रहेंगी, बहुत छोटी-छोटी चीज़ें किसी भी लेवल पे रह सकती हैं जहाँ पे you know again एक एंडिंग बिगनिंग दोनों ही फ्रंट्स में रहती हुई दिख रही है। एंड एक नया फेज़ आपके पर्सनल फ्रंट में शुरू होता हुआ दिख रहा है। जो भी आप कर रहे हैं आपको अप्रिसिएशन रिकग्निशन मिलती हुई दिख रही है। कुछ एरीज के लिए हो सकता है कि सिंपली you know आप ज़्यादा फिजिकल किसी एक्टिविटी में खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं। ये फिजिकल एक्टिविटी भी सब एरीज के लिए डिफ़र करेगी। कुछ के लिए एरोबिक्स हो सकते हैं, कुछ के लिए जिमिंग हो सकती है, कुछ के लिए डांस क्लासेस हो सकती हैं। अगेन कोई भी फिजिकल एक्टिविटी रह सकती है जिसमें आप खुद को ज़्यादा इन्वॉल्व कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मूव का कार्ड है और ये कार्ड बहुत क्लियर आपको मैसेज देता है कि इस वीक जो भी आप चाह रहे हैं उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लें और आगे बढ़ते रहें। यानी कि आप पॉज ना लें, आप बहुत ज़्यादा टाइम चीज़ों को सोचने समझने में ना लगाएं। मैं ये नहीं कह रही कि आप सोचें समझें ना, आप सोचें समझें, लेकिन you know कहीं आप अटक ना जाएं किसी भी चीज़ में, कहीं आप रुक ना जाएं किसी भी चीज़ में। मूव का कार्ड कहता है जो भी सिचुएशन है, सर्कमस्टेंसेस हैं, बस आगे बढ़ते जाएं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है रिन्यूअल। रिन्यूअल का कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो कोई नई चीज़ हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं। और देखिए जब भी, भी नई चीज़ें होती हैं तो पुरानी चीज़ों को किसी लेवल पे हमें एंड करना पड़ता है या फिर वो एंड हो रही होती हैं। तो ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें कोई एंडिंग बिगनिंग आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रही है या फिर जो भी पुरानी चीज़ें हैं उनको आप नए सिरे से करना चाह रहे हैं, रिफ्रेश करना चाह रहे हैं। अब ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये एंडिंग, बिगनिंग या फिर रिन्यूअल थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि नई जॉब, नया प्रोजेक्ट, नई टीम, नई जगह आप ज्वाइन करना चाह रहे हैं या फिर you know इसी से रिलेटेड आपके मन में एक सोच चल रही है, एक प्लानिंग चल रही है। और कुछ के लिए हो सकता है कि पुरानी चीज़ों को ही अगेन मैं कहूँगी नए तरीके से आप करना चाह रहे हैं और इन्हीं सब चीज़ों को लेकर थोड़े से क्रिटिकल, थोड़े से जजमेंटल आप हो रहे हैं। इन्हीं सब चीज़ों को लेकर थोड़ा सा आप you know past में आपने क्या मिस्टेक्स करी और क्या चीज़ें करी जिससे कि आपको प्रॉफिट गेन हुआ, उनको भी कंसिडर कर रहे हैं, उनके बारे में भी आप सोचते हुए दिख रहे हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है Taurus, क्योंकि जब तक हम अपनी पास्ट मिस्टेक से लर्न नहीं करते हैं तब तक हम दोबारा वो मिस्टेक्स करते रहते हैं और फिर वो ग्रोथ, वो प्रोग्रेस हम अपनी लाइफ में नहीं लेकर आ पाते हैं। तो ऑल इन ऑल ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, क्योंकि देखिए या तो फिर से मैं कहूँगी कोई नई शुरुआत हो रही है या फिर कैसे नई शुरुआत हो, आप उस पर फोकस कर रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स जो भी रिक्वायर्ड है आप ले रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए जस्टिस का कार्ड है। जस्टिस का कार्ड अगर हम लिटरली देखें तो फेयर एनर्जीज की बात करता है। तो जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि फाइनली मेरे साथ जस्टिस हो रहा है, फाइनली you know चीज़ें फेयर हो रही हैं। अब देखिए जस्टिस ये प्रॉमिस नहीं करता है कि सब कुछ बहुत बढ़िया रहेगा। जस्टिस आपको सिर्फ ये कहता है कि पीछे जितना आपने एफर्ट किया है उतना ही आपको रिजल्ट मिलेगा, और अगर पीछे आपने एफर्ट नहीं किया तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। और कुछ इस तरीके की चीज़ें इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रहेंगी। ओवरऑल के लिए बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं, माइंड से चलते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट देखिए पूरे ही वीक में चाहे आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, इमोशंस, फीलिंग्स थोड़ी सी मिसिंग रहती हुई दिख रही हैं। एक लॉजिकल अप्रोच ज़्यादा चीज़ों को लेकर रहती हुई दिख रही है और दोनों ही फ्रंट्स में हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपने लेना है और आप हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए, हर चीज़ के एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस को समझते हुए ही ये डिसीजन चॉइस लेना चाह रहे हैं, और जो कि ज़रूरी भी होता है। लेकिन थोड़ा सा ख्याल रखें कि कहीं आप ओवर लॉजिकल तो नहीं हो रहे, क्योंकि देखिए आइडियल सिचुएशन हार्ट और माइंड का बैलेंस होता है।
इस चीज़ का ख्याल रखें क्योंकि पर्सनल फ्रंट के लिए जस्टिस का कार्ड है, तो कुछ के लिए लिटरली हो सकता है जज या फिर कोर्ट को विजिट कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए ज़रूरी नहीं है कि कोई मसला है, कोई इशू है, इसीलिए आप कोर्ट विजिट कर रहे हैं या किसी जज को मिल रहे हैं। कितनी बारी ड्राइविंग लाइसेंस होता है या फिर कोई पेपर वर्क होता है, उसके लिए भी हमें कोर्ट जाना पड़ता है और इक्का दुक्का के लिए कोई लीगल इशू भी रह सकता है। और देखिए ये सबके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा, ये थोड़े ही या फिर कुछ Taurus के लिए एप्लीकेबल रहेगा। ओवरऑल के लिए जस्टिस का कार्ड फिर से मैं कहूँगी एक फेयर एनर्जीज की बात करता है और जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, आपको कहीं एंड ऑफ the week में ऐसी फीलिंग होगी कि हाँ भाई, जो मैं डिज़र्व करता था या करती थी वो मुझे मिला है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फाइंड बैलेंस का कार्ड है। और कहीं देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए जस्टिस का कार्ड भी एक बैलेंस मेंटेन करने की बात करता है। तो हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में आप बहुत ज़्यादा इस चीज़ का ख्याल रख रहे हैं और कहीं गाइडेंस का कार्ड आपको फिर से रिमाइंड करा रहा है कि जो भी करें एक बैलेंस ज़रूर मेंटेन करें। कोई भी चीज़ ना तो आप ज़रूरत से ज़्यादा करें ना ही आप ज़रूरत से कम करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी आपको ऐसा लग रहा है कि कहीं आप हर्ट ना हो जाएं, जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है कहीं इन चीज़ों को लेकर आप फ्यूचर में परेशान ना हो जाएं और कहीं you know खुद को कैसे प्रोटेक्ट करें, खुद को कैसे इन्हीं सब चीज़ों से सेफ गार्ड करें, इस पे आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है और वैसे भी Tarot Guidance के लिए होता है। तो अगर आप इस रीडिंग को पहले से ही देख रहे हैं, अपने आप को थोड़ा सा you know आप सेफ लेकर चलते हैं, आप बिना बात के रिस्क नहीं लेते हैं, तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर कर पाएंगे। और अगर आप you know खाम खा के पंगों में पड़ेंगे या फिर खाम खा की जो भी डिबेट है, डिस्कशंस हैं जो आपको लग रहा है कि नेगेटिव डायरेक्शन में जा सकते हैं, उसमें खुद को इन्वॉल्व करेंगे तो परेशान हो जाएंगे। तो देखिए नटशल में मैं आपको यही कहूँगी, आप अपने आप को सेफ गार्ड करके चलें, आप अपने आप को प्रोटेक्ट करके चलें। कहते हैं ना precaution is better than cure, तो कहीं you know वो वाली एनर्जीज़ में आप रहेंगे तो ये वीक आपका ठीक ठाक निकल जाएगा। लेकिन अगर आपने किसी भी तरीके का रिस्क लिया या फिर किसी भी तरीके की चीज़ें जो आपको लग रहा है प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं उसमें खुद को इन्वॉल्व किया तो आप परेशान होंगे।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड भी कहीं देखिए फियर, इनसिक्योरिटी, कंफ्यूजन की बात करता है, तो कहीं दोनों ही फ्रंट्स में बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं। प्रोफेशनल फ्रंट के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो जो फिगर है उन्होंने अपने सामने एक शील्ड रखी हुई है, यानी कि प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं आप एक एफर्ट कर रहे हैं अपने आप को सेफगार्ड करने के लिए, लेकिन पर्सनल फ्रंट में जैसे आपने अपनी आंखों में पट्टी बांधी हुई है और जब लव रिलेशनशिप्स आ जाते हैं तो शायद हम थोड़े से ब्लाइंड हो जाते हैं, देख के भी चीज़ों को अनदेखा करते हैं, सुन के भी चीज़ों को अनसुना करते हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। एंड फिर से देखिए पर्सनल फ्रंट में आपको ऐसे लग सकता है जैसे आप बंधे हुए हैं, बहुत कुछ कहना चाहते हैं, नहीं कह पा रहे हैं, करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं देखिए वैसे भी प्यार मोहब्बत हमें थोड़ा सा तो ब्लाइंड कर ही देता है, यानी कि you know जहाँ अटैचमेंट होती है ना वहाँ हम कंफ्यूज हो जाते हैं, हम बहुत ज़्यादा इमोशंस के बेसिस पर डिसीजंस लेने लगते हैं, चॉइसेस लेने लगते हैं। तो थोड़ा सा अगर आप अपनी इमोशंस को परे रखें और जितना ज़्यादा आप कोशिश करेंगे कि आप क्लैरिटी रखें आप क्या चाहते हैं, उतना ही आप पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे। यानी कि किसी भी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में, किसी भी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ में आप खुद को ना इन्वॉल्व करें। इनफैक्ट आपके मन में भी कोई भी दुविधा है, कोई भी उलझन है, उसको कैसे आप क्लियर कर सकते हैं, सॉर्ट आउट कर सकते हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि आप प्रॉब्लम पे ना फोकस करें, उसका क्या सोल्यूशन हो सकता है, उसको कैसे आप रिजॉल्व कर सकते हैं, आप उस पर फोकस करें। और अगर आप ऐसी एनर्जीज में पर्सनल फ्रंट में रहेंगे, यकीन मानिए ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा। लेकिन थोड़ा सा भी आपने प्रॉब्लम जो भी है जो आपको परेशान कर रही है, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कंफ्यूज कर रही है, आपको उलझा रही है, आपने उस पर फोकस किया तो इस वीक आप बहुत परेशान होंगे। और फिर से अगर आपने उसके सोल्यूशन पे, उसके हल पे फोकस किया तो you know आप बहुत ईजिली उसमें से बाहर निकल जाएंगे। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए टेक द लीड का कार्ड है। तो देखिए बहुत ही क्लियर गाइडेंस है कि इस वीक आपने किसी को फॉलो नहीं करना है। इस वीक आपने you know जैसे बोलते हैं ना कि एक पैसिव एनर्जीज में नहीं रहना है। कितनी बारी हम कहते हैं ना कि भाई किस्मत में होगा तो हो जाएगा, अगर ठीक होना होगा तो हो जाएगा, और हम बहुत ज़्यादा जो भी प्रॉब्लम है, सिचुएशन है, उसको सरेंडर कर देते हैं। तो ऐसा आपने नहीं करना है। आपने चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर लीड लेनी है, यानी कि जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं चीज़ों को सॉल्व करने के लिए, चीज़ों को रिजॉल्व करने के लिए, उन पे आपने फोकस करना है। और फिर से मैं कहूँगी कि एक्शन इनिशिएटिव्स आपने ज़रूर लेने हैं।
ऐसा करेंगे तो ये वीक को आप बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है बैलेंस। बैलेंस का कार्ड कहीं you know एक बहुत मॉडरेट एनर्जीज की बात करता है, यानी कि बहुत ग्रेट चीज़ें नहीं हो रही हैं लेकिन कुछ भी ख़राब नहीं हो रहा है। और साथ ही साथ ये कार्ड कहता है या तो बैलेंस बनाने की ज़रूरत है या फिर बैलेंस बनाने पे आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हम बहुत ज़्यादा ही, बहुत ज़्यादा, इनफैक्ट मैं कहूँगी बहुत ओवर ही चीज़ों में इन्वॉल्व हो जाते हैं या फिर कोई चीज़ हम ओवर कर रहे होते हैं और कितनी बारी हम बहुत कम उस चीज़ को कर रहे होते हैं। और आइडियल सिचुएशन एक बैलेंस होता है, ना तो जब हम ओवर कर रहे होते हैं तो ठीक होते हैं, ना ही जब हम अंडर कर रहे होते हैं यानी कि बिल्कुल भी नहीं एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे होते हैं या फिर you know बिल्कुल भी उस चीज़ पे अटेंशन नहीं दे रहे होते हैं, वो भी ठीक नहीं होता है। तो कहीं एक पीस, एक सुकून आप मेंटेन करना चाह रहे हैं या फिर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी हो रहा है कहीं एक पीस, एक सुकून रहता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल ये वीक ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है, ना तो बहुत हाइज हैं ना बहुत लोज हैं, कहीं you know जैसे चीज़ें चल रही हैं वैसे ही चलती जा रही हैं और कहीं बहुत ही एक फिर से मैं कहूँगी मॉडरेट तरीके से चीज़ें होती हुई दिख रही हैं, एक पीस, एक सुकून रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में आप शायद एक एस्केपिज्म वाले मोड में रह रहे हैं, जहां पर आप कुछ चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं या फिर you know आप कुछ चीज़ों को डील ही नहीं करना चाह रहे हैं। अब रीज़न सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है आपको ऐसा लग रहा है कि भाई अगर आपने डील किया ना तो खामखा आप परेशान हो जाएंगे, आप हर्ट हो जाएंगे, इसलिए अवॉइड करना ही बेहतर है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी चीज़ को you know acknowledge नहीं कर रहे हैं या फिर किसी चीज़ के लिए एक एक्सेप्टेंस नहीं है। और देखिए जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं ना, हम सिर्फ और सिर्फ खुद को परेशान करते हैं। और ये खास कर होता है जब हम किसी को बहुत लव करते हैं, वो हमारे पेरेंट्स भी हो सकते हैं, बच्चे भी हो सकते हैं, you know romantic relationship भी हो सकता है, जहाँ पे हमें पता है कि सामने वाला ठीक नहीं है या फिर उनको हमें करेक्ट करने की ज़रूरत है। उनको तो खैर क्या करेक्ट करने की ज़रूरत है, उनका एटीट्यूड अगर हमें ठीक नहीं लग रहा तो हमें वो एटीट्यूड टॉलरेट नहीं करना है। और क्योंकि हम इतना उनको लव करते हैं कि हम टॉलरेट करते हैं और उस टाइम हम इस चीज़ को नहीं देख पाते हैं, लेकिन फिर आगे चल के हम बहुत परेशान हो जाते हैं। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि सब कैंसेरियंस के लिए ये एक सिनेरियो रह रहा है, लेकिन कुछ के लिए डेफिनेटली ऐसा भी सिनेरियो रह सकता है और ये एक एग्जाम्पल भी है कि you know किस तरीके से आप चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं या फिर अगेन मैं कहूँगी अपफ्रंट होके नहीं डील कर रहे हैं। तो जो भी हो कैंसेरियंस, चीज़ों से भागने से, अवॉइड करने से आप उनको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। आप टेम्परेरीली तो बेटर फील कर सकते हैं। इनफैक्ट देखिए टेम्परेरीली भी हम बेटर नहीं फील कर रहे होते हैं, क्योंकि बैक एंड पे हमें पता होता है कि ये एक मसला है, ये एक प्रॉब्लम है, लेकिन हम सरफेस लेवल के लिए उनको अवॉइड करके शायद you know temporarily surface level के लिए बेटर फील कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि running away is not the solution. जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है, ठीक नहीं लग रही है, आप अपफ्रंट होके उसको डील करें। टेम्परेरीली ज़रूर आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं, लेकिन यकीन मानिए लॉन्ग टर्म के लिए ये आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा और लॉन्ग टर्म के लिए आप चीज़ों को बेहतर करेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल आप ज़रूर रखें। एंड ये देखिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड चीटिंग को भी रिप्रेजेंट करता है। और यहाँ पे देखिए जो भी मैंने आपको बताया, अगर हम ऐसी एनर्जीज में रहते हैं तो कहीं हम खुद के साथ फेयर नहीं हो रहे होते हैं, हम खुद के साथ चीट कर रहे होते हैं। लेकिन कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपके आसपास जो भी हैं उनके कहीं मोटिव्स, इंटेंशंस आपके लिए ठीक नहीं हैं और ऐसे में भी आपको कॉशियस रहने की ज़रूरत है, कॉन्शियस रहने की ज़रूरत है। और दूसरी बात देखिए, ब्लाइंड ट्रस्ट किसी पर भी इस वीक आप ना करें। ओवरऑल ही थोड़ा सा चौकन्ना, थोड़ा सा अलर्ट ज़रूर रहें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए गिविंग एंड रिसीविंग का कार्ड है और ये कार्ड बहुत ही क्लियर आपको मैसेज दे रहा है कि आप गिविंग और रिसीविंग वाली एनर्जीज में एक बैलेंस ज़रूर मेंटेन करें। कितनी बारी हम बहुत ज़्यादा अपने लव्ड वंस को, क्लोज वंस को या प्रोफेशनल फ्रंट में दे रहे होते हैं, हमें उतना मिल नहीं रहा होता है। कितनी बारी हम रिसीव बहुत ज़्यादा कर रहे होते हैं लेकिन दे नहीं रहे होते हैं, और दोनों ही सिनारियों में कहीं उस टाइम हम ना देख पा रहे हों, चीज़ें ठीक नहीं रहती हैं या फिर हम परेशान होते हैं। और कहीं देखिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए बैलेंस का कार्ड इसी चीज़ की बात भी करता है कि एक बैलेंस मेंटेन करना है और यही आप लोगों के लिए गाइडेंस है। फिर चाहे वो कोई भी चीज़ हो, चाहे आपका पर्सनल फ्रंट हो या प्रोफेशनल फ्रंट हो। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द सिक्स्थ हाउस का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द मैजिशियन। द मैजिशियन का कार्ड मैजिकल एनर्जीज की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए मैं ये नहीं कहूँगी कि मैजिक हो रहा है, बहुत कुछ मिराकुलस सी चीज़ें हो रही हैं, but yes definitely you know जो चीज़ आपने शायद नहीं एक्सपेक्ट करी, आप बहुत टाइम से चाह रहे थे या फिर आपने उम्मीद खोई, या तो वो आपको मिलती हुई दिख रही है, आप उसको अचीव करते हुए दिख रहे हैं, या फिर वो चीज़ें कहीं एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जाती हुई दिख रही हैं, यानी कि आपको ऐसे लग रहा है यस अब आप इस चीज़ को अचीव कर लेंगे और बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस खुद पे आता हुआ दिख रहा है। अपनी कैपेबिलिटीज़, अपने टैलेंट्स पे आप ट्रस्ट करते हुए दिख रहे हैं और इसी you know confidence के साथ, इसी ट्रस्ट के साथ जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं आप अपने गोल मकसद के लिए लेते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जब ऐसी एनर्जीज़ में हम होती हैं, हमें हमारे डिज़ायर्ड आउटकम को अचीव करने से कोई भी नहीं रोक पाता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है और हो सकता है जो भी आप चाह रहे हैं उसी से रिलेटेड थोड़ा सा अगर मैनिपुलेट करना पड़े या डिप्लोमेटिकली डील करना पड़े तो वो भी आप करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए एट टाइम्स ये बहुत ज़रूरी भी होता है, लेकिन जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में हमें थोड़ा सा ख्याल रखना चाहिए कि हमारे इंटेंशंस मोटिव्स ठीक रहें। जब तक हमारे इंटेंशंस मोटिव्स ठीक हैं, हम थोड़ा सा अगर मैनिपुलेटिव हो रहे हैं इन अ हेल्दी वे, हम थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं again in a healthy way, it's fine. लेकिन ज़रा सा भी हमें लगे कि भाई ये ठीक नहीं है मॉरली एथिकली, तो ज़रूर हमें चेक करके करेक्ट करना चाहिए। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में एक बोर्डम, एक मोनोटनस एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। हो सकता है कि जो भी हो रहा है कहीं इतना मोटिवेटिंग नहीं है या फिर वो एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। अब रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया ये बहुत मोनोटनस सी एनर्जीज़ हैं, वही रोज़मर्रा की ज़िंदगी, वही रोज़मर्रा का रूटीन और आपको ऐसे लग रहा है कि बस यार बोर हो गए। या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपके आसपास सब चीज़ें बहुत बढ़िया हैं लेकिन कोई भी चीज़ आपको उतनी एक्साइटिंग नहीं लग रही या फिर कोई भी चीज़ आपको वो हैप्पीनेस जॉय नहीं दे पा रही है। और दोनों ही सिनेरियो में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा लियोस कि आप एक एक्स्ट्रा एफर्ट लें एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म अपनी लाइफ में लाने के लिए, अपने इनफैक्ट मैं कहूँगी पर्सनल फ्रंट में लाने के लिए, क्योंकि जब बहुत टाइम तक हम ऐसी ही एनर्जीज़ में रहते हैं किसी भी रीज़न की वजह से, हम इन्हीं एनर्जीज़ में और ज़्यादा डीप जाते हैं और और ज़्यादा हम परेशान होते हैं, उस टाइम हम नहीं देख पा रहे होते हैं। तो अगेन मैं कहूँगी कि अपने आप को ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व करें जो थोड़ा-सा you know फ़न हो, मज़ा हो, मस्ती हो, ताकि एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आप महसूस करें, अपने गोल, अपने मकसद को के लिए आप ज़रूर खुद को मोटिवेट करें। यानी कि जो भी बोर्डम, मोनोटनस वाली एनर्जीज़ हैं, आप उनमें से खुद को ज़रूर निकालें। इसके लिए एक एफर्ट आप ज़रूर करें।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए रेस्ट एंड रिकंसिडर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि अगर आप बहुत ज़्यादा ही किसी चीज़ के लिए एफर्ट कर रहे हैं काफ़ी टाइम से और ये चीज़ कहीं आपको परेशान कर रही है और ख़ास कर देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, तो थोड़ा सा आप आराम करें, थोड़ा सा आप रेस्ट करें और थोड़ा सा चीज़ों को फिर से समझने की कोशिश करें, चीज़ों को फिर से you know reconsider आप ज़रूर करें आगे बढ़ने से पहले। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरियन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एट ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहीं स्पीड की बात करता है, मूवमेंट की बात करता है, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने की बात करता है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ ऐसी ही एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि बहुत तेज़ी से आप अपने गोल मकसद को अचीव करना चाह रहे हैं और बहुत स्पीड से आप एक्शन इनिशिएटिव ले रहे हैं। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक्सटर्नल फ्रंट में इतनी तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं कि आपको उनके साथ अपनी स्पीड मैच करनी पड़ रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि जिस भी चीज़ पे आप काम कर रहे हैं उसकी डेडलाइन बहुत नज़दीक आ रही है और आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत कम टाइम रह गया, आपको बहुत तेज़ी से काम करना पड़ेगा ताकि आप डेडलाइन तक अपने काम को फिनिश कर पाएँ। अब जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं, मैं आपको कह रही हूँ सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन कहीं स्पीड ये वीक आप लोगों के लिए लाता हुआ दिख रहा है। ये हफ्ता कहाँ शुरू होगा, कहाँ ख़त्म होगा, आप समझ नहीं पाएंगे। एंड यस, ग्रोथ प्रोग्रेस भी होती हुई दिख रही है और फिर से कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स भी अपने गोल, अपने मकसद के लिए आप लेते हुए दिख रहे हैं। पीछे अगर स्टक महसूस कर रहे थे किसी भी चीज़ में तो इस वीक कहीं मूवमेंट रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं नई बिगनिंग की बात करता है और नई बिगनिंग कहीं बहुत ही कॉन्क्रीट लेवल पे होने की बात करता है। यानी कि ऐसा नहीं है आप सोच रहे हैं या फिर आप सिर्फ बातें कर रहे हैं या फिर एक ख्वाबों की दुनिया में चीज़ें हो रही हैं, कहीं बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक कॉन्क्रीट लेवल पर you know नई बिगनिंग या तो आप चाह रहे हैं या फिर हो रही है। अब यहाँ पर भी देखिए सब वर्गोस के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई फेज़ एंड हुआ, अब देखिए फिर से पर्सनल फ्रंट में कोई भी चीज़ हो सकती है, सबके लिए डिफ़र कर सकता है। और आपको लग रहा है कि अब नए सिरे से चीज़ों को शुरू करते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई नई चीज़ आप खरीद रहे हैं, खरीदना चाह रहे हैं, ये नई चीज़ भी सबके लिए डिफ़र करेगी। कुछ के लिए नई ज्वेलरी हो सकती है या फिर सिंपली you know इस वीक आप ज़्यादा शॉपिंग कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको कोई गिफ्ट मिल रहा है या फिर you know किसी भी तरीके का एक मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड फ़ायदा हो रहा है, आपको गेन हो रहा है या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को आप भोगते हुए दिख रहे हैं, उनको एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं, या तो खर्चा कर रहे हैं या फिर you know पैसा आ रहा है और खर्चा कहीं नेगेटिव सेंस में नहीं हो रहा है। जो चीज़ बहुत टाइम से आप चाह रहे थे you know उसको या तो आप खरीद रहे हैं या फिर कैसे खरीदें उससे रिलेटेड एक सोच चल रही है। तो all and all personal front से रिलेटेड ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है और प्रोफेशनल फ्रंट में भी चीज़ें ठीक ठाक रहती हुई दिख रही हैं या फिर मैं कहूँगी बढ़िया रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए एम्ब्रेस का कार्ड है। एंड I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। जो फिगर है वो अपने हाथ खोल के ऐसे you know universe के सामने बैठे हुए हैं और यहाँ पर ये कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें हो रही हैं उनको आप एम्ब्रेस करें, क्योंकि कितनी बारी क्या होता है ना कि दस चीज़ें अच्छी हमारी लाइफ में हो रही हैं लेकिन चार चीज़ें जो ठीक नहीं हो रही होती हैं ना, हम इतना उन पे फोकस करते हैं, इतना you know उनको अटेंशन देते हैं कि जो अच्छी चीज़ें हैं ना तो हम देख पाते हैं ना ही उनको एंजॉय कर पाते हैं। तो यहाँ पे ये कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि जो भी ब्यूटीफुल चीज़ें हैं आप उनको एम्ब्रेस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में पावर, पोजीशन, अथॉरिटी आपके लिए काफ़ी अहम रहती हुई दिख रही है। अब देखिए रीज़न, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आप चीज़ों को लेकर बहुत इमोशनल हो रहे थे, कहीं अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट पे इतनी अटेंशन नहीं दे रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो भी हो एक अथॉरिटी तो मेंटेन करनी है, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रायोरिटाइज करना है। कुछ के लिए हो सकता है कि पावर, पोजीशन, अथॉरिटी आपको मिल रही है, यानी कि आपका प्रमोशन हो रहा है या फिर जो भी सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस हैं इस वीक कहीं you know आपको एक पोजीशन मिलती हुई दिख रही है। Position in the sense you know होता है ना कभी-कभी कि आपके बॉस छुट्टी पे हैं तो उनकी जगह पे आपको चीज़ों को हैंडल करना पड़ता है। देखिए ये सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल है जो मेरे माइंड में आया, मैंने आपको दिया, बट इस तरीके की कोई भी सिचुएशन रह सकती है जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी पावर, पोजीशन, अथॉरिटी।
आपको मिल रही है। और कुछ के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि बस अब प्रमोशन चाहिए और आप इन्हीं सब चीज़ों को चाह रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी अथॉरिटेटिव फिगर के साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, ज़्यादा बातचीत हो रही है। जो भी हो, बहुत लॉजिकली आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं और कैसे you know जो भी आप चाह रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में उसको अचीव करें, उसके लिए एक स्ट्रेटेजी भी आप बनाना चाह रहे हैं या फिर बना रहे हैं। तो ऑल एंड ऑल देखिए प्रोफेशनल फ्रंट ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पीछे पर्सनल फ्रंट में किसी भी चीज़ के लिए आप एफर्ट कर रहे थे, आपको मिल गई, यानी कि आपने अचीव करी, आप उसको इस वीक एंजॉय करना चाह रहे हैं और कहीं इंडिपेंडेंटली आप ज़्यादा एंजॉय करना चाह रहे हैं। यानी कि इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि भाई इमोशनली, मेंटली, फिजिकली किसी के ऊपर भी डिपेंडेंट नहीं होना है, खुद पे भरोसा रखना है और इंडिपेंडेंटली चीज़ों को करना है और कहीं एक लाइफस्टाइल आप मेंटेन करना चाह रहे हैं और अपने लाइफस्टाइल को मेंटेन करने के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा खर्चा भी आप कर रहे हैं, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि कोई चीज़ आप बहुत टाइम से ख़रीदना चाह रहे थे, इस वीक या तो आप ख़रीद रहे हैं या फिर उस चीज़ के ख़रीदने पे फोकस रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप अपने घर को रेनोवेट कर रहे हैं या फिर आप अपना गार्डन मेंटेन करना चाह रहे हैं या गार्डन मेंटेन कर रहे हैं, उससे रिलेटेड you know खर्चा हो रहा है या फिर आप कर रहे हैं। तो देखिए जो भी खर्चा हो रहा है ना, कहीं अच्छी चीज़ों पे होता हुआ दिख रहा है, कहीं एक हैप्पीनेस इस खर्चे की वजह से आती हुई दिख रही है, यानी कि फजूल की या बेकार की चीज़ों पे खर्चा नहीं होता हुआ दिख रहा है या फिर ये खर्चा आपको परेशान नहीं करता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई हॉबी है आपकी, आप उसको परस्यू करना चाह रहे हैं या फिर you know उसी पे ही अगेन फोकस रहता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल ये भी काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए चूज़ your battles का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कोई भी you know decision choice अगर आपको लेना है तो आप उसको डिले ना करें, पोस्टपोन ना करें। अगर आपको थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लग रहा है you know तो भी आप वो डिसीजन, वो चॉइस ज़रूर लें और जो भी आप चाहते हैं उसके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव आप ज़रूर लें अगर you know आप वाकई में उसको अचीव करना चाहते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं। और देखिए मैंने ज़ोर देकर कहा छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे चैलेंजेस, क्योंकि ये Weekly रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है और दूसरी बात ये माइनर आर्काना का कार्ड है। और जहाँ एक तरफ ये कार्ड कुछ चैलेंजेस की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ ये कार्ड कहता है कि अगर आपने will power determination रखी, आपने फाइटिंग स्पिरिट रखी, लॉजिकली चीज़ों को डील किया, आप इमोशनल नहीं हुए, सेंटिमेंटल नहीं हुए, तो डेफिनेटली आपकी विक्ट्री होगी, आपको सक्सेस मिलेगी। यानी कि जो भी छोटे मोटे इश्यूज, मसले हैं, बहुत ईजिली आप इनको ओवरकम कर लेंगे। और फाइटिंग स्पिरिट का मतलब ये नहीं है कि हमने लोगों से लड़ना है। फाइटिंग स्पिरिट देखिए मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमें खुद के लिए ही रखनी पड़ती है। जो नेगेटिव थॉट्स आ जाते हैं, ज़रा सा भी एक्सटर्नल फ्रंट में कोई मसला होता है, हमने उनसे फाइट करना है। और जब हम इन नेगेटिव थॉट से नहीं फाइट करते हैं तो ये इतनी तेज़ी से मल्टीप्लाई होते हैं कि हम इनमें ही गुम होके रह जाते हैं और हमें ऐसे लगता है कि इस इशू, इस प्रॉब्लम की वजह से हम परेशान हो रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में हम अपने नेगेटिव थॉट्स की वजह से परेशान हो रहे होते हैं। और कितनी बारी एक्सटर्नल फ्रंट में लोग हमें डोमिनेट करने की कोशिश करते हैं, प्रेशराइज करने की कोशिश करते हैं, अपने तरीके से हमें चलाने की कोशिश करते हैं, उस टाइम पे भी हमने फाइटिंग स्पिरिट रखनी है। यानी कि अपने लिए स्टैंड लेने हैं, उनके you know control में नहीं आना है, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि हमने उनको खुद को कंट्रोल नहीं करने देना है। जो भी, जो बात सही है उसको सही कहना है, जो गलत है उसको गलत कहना है। हमने किसी भी रीज़न की वजह से डरना नहीं है। स्पेशली देखिए जब हम जॉब में होते हैं, बॉस हमें कोई ऐसी बात कह देते हैं, हमें ठीक नहीं लगती, हम डर जाते हैं कि भाई नौकरी चली जाएगी और हम खाम खा बहुत सारी चीज़ें टॉलरेट करते हैं। तो ये चीज़ें भी इस वीक नहीं टॉलरेट करनी। अगेन इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत अपफ्रंट होके और बहुत you know हम गलत तरीके से उनसे बात करें, बट येस you know बहुत पोलाइटली, बहुत हम्बल तरीके से हम उनको अपना व्यू पॉइंट रख सकते हैं कि भाई ये मुझे ठीक नहीं लग रहा है और मैं ऐसा नहीं करूँगा, नहीं करूँगी। तो इस तरीके की एनर्जीज अगर आप रखते हैं, by the end of the week आपको ऐसा लगेगा कि ये हफ्ता तो बहुत अच्छा गया। लेकिन अगर आपने इन्हीं तरीके की चीज़ों के साथ फाइटिंग स्पिरिट नहीं रखी तो by the end of the week आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है और एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। जहां प्रोफेशनल फ्रंट के लिए सोर्ड का कार्ड लॉजिकल तरीके से चीज़ों को डील करने की बात करता है, वहीं पर्सनल फ्रंट में स्कॉर्पियोज आप लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं। आपके मूड स्विंग्स हो सकते हैं। अब देखिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि अपने किसी लव वन के लिए बहुत लव, केयर, प्यार, मोहब्बत आप महसूस कर रहे हैं और कहीं इन द प्रोसेस आप खुद को इग्नोर कर रहे हैं, खुद को नहीं प्रायोरिटाइज कर रहे हैं।
और अगर ऐसा आप भी स्कॉर्पियोस करते हुए पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए इनिशियली हमें नहीं समझ में आता है, क्योंकि इतना हम लव केयर महसूस कर रहे होते हैं और उस टाइम हमें इस चीज़ की रियलाइजेशन नहीं होती है कि इस टाइम पे जो हम कर रहे हैं ये हमारे रिलेशनशिप को एक्चुअली में ब्रेक कर सकता है, क्योंकि ओवर लविंग ओवर केयरिंग वाली एनर्जीज यकीन मानिए हमारे रिलेशनशिप को लॉन्ग टर्म में ख़राब करती हैं। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ, जब हम सेल्फ को इन द प्रोसेस नहीं प्रायोरिटाइज करते हैं, हम सेल्फ को कहीं भूल जाते हैं, तब फिर हम रिलेशनशिप को ख़राब कर रहे होते हैं। और दूसरी बात हो सकता है कि आप you know दिल से बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, आप लॉजिकली बिल्कुल भी नहीं चल रहे हैं, आप प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं डील कर रहे हैं। तो एक हार्ट और माइंड का बैलेंस इस वीक आप ज़रूर रखें। और हो सकता है कि आपकी आपके लव्ड वन से ज़्यादा उम्मीदें इस वीक रह रही हैं, बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस आपकी रह रही हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई उन्हें आपको पैम्पर करना चाहिए या फिर उन्हें आपको बहुत ज़्यादा अटेंशन देनी चाहिए। और ये भी एक रीज़न हो सकता है कि आप थोड़ा सा इमोशनली लो फील कर रहे हैं। या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि इस वीक कुछ ऐसा वक्त हो सकता है जहाँ पे आप इमोशनली बहुत हाई फील कर रहे हैं, कुछ टाइम ऐसा हो सकता है जब इमोशनली बहुत लो फील कर रहे हैं, कोई चीज़ आपको बहुत हैप्पी कर रही है, कोई चीज़ आपको बहुत सैड कर रही है। तो फिर से पर्सनल फ्रंट में गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज में बैलेंस रखें, स्पेशली रिलेशनशिप्स में, और कहीं हार्ट और माइंड का भी आप बैलेंस रखेंगे तो ये वीक आपका ठीक जाएगा, नहीं तो आप पर्सनल फ्रंट में भी परेशान हो सकते हैं। तो देखिए ओवर लॉजिकली चलना या फिर ओवर इमोशनल होना, दोनों ही चीज़ें परेशान करती हैं हमें लॉन्ग रन में, और दोनों ही चीज़ों को आपने चेक करके करेक्ट करना है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए शाइन का कार्ड है, और कहीं ये कार्ड भी खुद को प्रायोरिटाइज करने की बात करता है, कहीं you know self love करने की बात करता है, और दूसरी बात बहुत ही क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील करने की बात करता है। और यकीन मानिए जो कन्फ्यूजन होती है, कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, वो हमारी ही क्रिएशन होती है। अगर हम बहुत क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील करें, लाइफ बड़ी सिंपल है। लेकिन जब हम गोल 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 घूमना शुरू कर देते हैं, अपने माइंड में ही चीज़ों को उलझाना शुरू कर देते हैं, तब फिर एक्सटर्नली भी चीज़ें उलझती हैं और हम परेशान होते हैं। तो इन चीज़ों का ख्याल आपने ज़रूर रखना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए सजिटेरियस, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी हो रहा है, जो भी आप कर रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस आपको आ रहा है और इसी कॉन्फिडेंस के साथ आप चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। यानी कि कैसे ग्रोथ हो, कैसे प्रोग्रेस हो, कैसे you know आप अपने बिजनेस को या फिर जो भी आप कर रहे हैं उसको एक्सपैंड करें, उस पर आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि एक ग्रोथ प्रोग्रेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रह रही है। आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई बातचीत भी रहती हुई दिख रही है। ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप वर्क से रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी आउट ऑफ द कंट्री या तो ट्रैवल कर रहे हैं या फिर एक प्लानिंग आपके मन में रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है कोई आपके क्लाइंट हैं, कोई आपका काम है आउट ऑफ द कंट्री, उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, उनके साथ ज़्यादा बातचीत या फिर डीलिंग हो रही है। तो ऑल इन ऑल देखिए ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है और किसी लव्ड वन या फिर कोवर्कर कुलीग की तरफ से एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं। तो फिर से कहूँगी ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट जो भी आप कर रहे हैं उसको लेकर बहुत ज़बरदस्त एक मोटिवेशन भी रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं गिविंग एंड रिसीविंग की बात करता है। अब देखिए गिविंग एंड रिसीविंग सब सजिटेरियस के लिए डिफर करेगी। ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड कहता है कि किसी भी चीज़ की अगर आपको ज़रूरत है तो आपको मिलती हुई दिख रही है और अगर आपके किसी लव्ड वन या फिर जो भी आपके क्लोज वंस हैं उनको ज़रूरत है आपकी तरफ से तो वो आप देते हुए दिख रहे हैं। अब कुछ के लिए यहाँ पे मनी हो सकता है, कुछ के लिए लव केयर हो सकती है, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है। होता है ना कभी-कभी हम किसी से कोई बात शेयर करना चाहते हैं, हमें उनका साथ चाहिए होता है या फिर उनकी तरफ से एक बहुत कंपैशन या फिर लव वाली एनर्जीज चाहिए होती हैं और वो हमारे साथ होते हैं और हमें उसी किस्म का एक लव वो हमें दे भी रहे होते हैं, या फिर हमें मनी चाहिए, हमें पैसा चाहिए, या हम जो काम कर रहे हैं उसके लिए हमें कोई आइडिया चाहिए। तो देखिए जो भी चीज़ हमें चाहिए वो मिलती हुई दिख रही है और किसी को चाहिए तो आप देते हुए दिख रहे हैं। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि इन्हीं गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में बैलेंस ज़रूर रखें। यानी कि अगर आप ओवर गिविंग हो रहे हैं तो उसको भी चेक करके करेक्ट करें, अगर आप ओवर रिसीविंग एंड पे हैं तो उसको भी आप चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि जब गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज में डिसबैलेंस होता है वही कहीं प्रॉब्लम होने की शुरुआत होती है।
बाकी ऑल इन ऑल ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। किसी से उधार लिया था तो हो सकता है आप वापस कर रहे हैं, या फिर अगर किसी को उधार चाहिए तो आप देते हुए दिख रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप ज़्यादा चैरिटी कर रहे हैं। जो भी नीडी लोग हैं, किसी भी चीज़ के लिए नीडीनेस हो सकती है। कभी-कभी प्यार की लोगों को ज़रूरत होती है या फिर प्यार के लिए नीडी होते हैं। कभी-कभी you know money, पैसे से रिलेटेड चीज़ों को लेकर नीडी होते हैं, तो उस तरीके से एक चैरिटी भी आप करते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए डेडिकेटेड एफर्ट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी काम करें बहुत दिल से करें, बहुत डिवोशन और डेडिकेशन से करें, आपको डेफिनेटली पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, जो भी काम आप कर रहे हैं उसको लेकर, या कोई भी चीज़ हो सकती है, काफ़ी इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं। कुछ के लिए कोई ख़ास चीज़, इंसान, सिचुएशन हो सकती है, कुछ के लिए ओवरऑल इन जनरल ही आपकी ऐसी एनर्जीज़ हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ कैप्रिकॉन्स तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए स्पेसिफिकली जब प्रोफेशनल फ्रंट में हम ओवर इमोशनल सेंटिमेंटल हो जाते हैं, हम एक प्रोफेशनल एटीट्यूड खोते हैं जिसको हम उस टाइम पे नहीं समझ पाते हैं और जब हमें समझ में आता है तो बहुत लेट हो गया होता है। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि कहीं you know आप इमेजिनरी वर्ल्ड में ज़्यादा रह रहे हैं, ख्वाबों की दुनिया में ज़्यादा रह रहे हैं, एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एस्पेक्ट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। और ऐसा भी आप पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। ओवरऑल के लिए मैं यही कहूँगी कि हार्ट और माइंड का बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश करें। और अगर छोटी-छोटी सी चीज़ें आपको हर्ट कर रही हैं, आप ओवर सेंसिटिव हो रहे हैं, तो इसको भी चेक करके करेक्ट करें। अदरवाइज देखिए, knight of cups is not a negative card, it's a very neutral card. But professional front में या किसी भी फ्रंट में देखिए, जब हार्ट और माइंड का बैलेंस नहीं होता है ना, तो उस टाइम तो हमें नहीं महसूस होता है, लेकिन आगे चलकर इश्यूज मसले होने शुरू हो जाते हैं। और Tarot यहाँ पे आपको गाइडेंस दे रहा है कि अभी से ही अगर आप इस चीज़ को चेक करके करेक्ट कर लेते हैं तो आगे चल के जो प्रॉब्लम्स मसले हो सकती हैं आप उनको अवॉइड करेंगे। फिर से कहूँगी कि जो भी आपकी एनर्जीज हैं इस वीक के लिए, उसकी वजह से इस वीक कोई इशू मसला नहीं होगा, लेकिन फिर से आगे चल के इश्यूज हो सकते हैं, तो इसका आप ज़रूर ख्याल रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप पर्सनल फ्रंट में इस वीक कर रहे हैं, कहीं लॉन्ग टर्म के बारे में ज़्यादा सोचते हुए कर रहे हैं।
यानी कि लॉन्ग टर्म गोल्स हो सकता है आप बना रहे हैं, या फिर फ्यूचर पे फोकस करते हुए आप करंट सिचुएशन में एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। इन द प्रोसेस या फिर अदरवाइज भी किसी चीज़ का वेट, किसी चीज़ का इंतज़ार भी हो सकता है मन ही मन में आपके लिए रह रहा है, और ये इंतज़ार सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कोई फ़ोन कॉल, कोई ईमेल, कोई मैसेज या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है जिसका आप इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है जो भी आप चाहते हैं उसी को लेकर सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं। यानी कि होता है ना, हमें लगता है कि जब सही समय आएगा ना तब हम ये बात कहेंगे या फिर तब हम एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे। तो देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा ये इंतज़ार, ये वेट सबके लिए डिफ़र करेगा। और three of wands is also a neutral card, तो ठीक ठाक एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। ओवरऑल ही इनफैक्ट मैं कहूँगी ये वीक आपका ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मैनिफेस्ट का कार्ड है। और देखिए, manifest is a very very powerful card. Actually में ये कार्ड हमें रिमाइंड कराता है कि हमारे अंदर इतनी पोटेंशियल है ना, इतनी हमारे अंदर एक मैजिकल पावर है मैं कहूँगी कि जो हम चाहते हैं हम उसको मैनिफेस्ट कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है ना कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम चाह तो कुछ और रहे होते हैं, लेकिन उसी को लेकर हमारी सोच माइंड में नेगेटिव चल रही होती है और फिर हम नेगेटिव ही मैनिफेस्ट कर लेते हैं। तो अपनी पावर, अपनी स्ट्रेंथ को रियलाइज़ करें, अपने थॉट्स को पॉजिटिव रखें, या फिर मैं कहूँगी अपने थॉट्स, एक्शंस को अपने गोल्स के साथ अलाइन करें और आप देखेंगे कि जो आप चाहते हैं उसको आप कैसे मैनिफेस्ट कर पाएंगे। तो फिर से नटशेल में ये कार्ड आपको यही रिमाइंड करा रहा है कि जो आप चाहते हैं उसको डेफिनेटली आप मैनिफेस्ट कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको अपने थॉट्स, एक्शंस को अपने गोल्स के साथ अलाइन करना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न का कार्ड है। इसके हिसाब से बेज ब्राउन कलर्स आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हाई प्रीस्टेस, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक्टिवली आप चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, बहुत एक्टिवली आप चीज़ों में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। अब देखिए, इसके लिए सब एक्वेरियस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे और इस चीज़ को सुन के आपने परेशान भी नहीं होना, because high priestess is not a negative card. ये कहीं एक न्यूट्रल सा कार्ड है और ये कहीं you know inner level पे सेटिस्फेक्शन की बात करता है, इनर लेवल पे एक कंटेनमेंट की बात करता है। तो ओवरऑल ही जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है, कहीं एक सुकून, कहीं एक शांति तो आप महसूस कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ या तो बहुत कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि थोड़ा सा बैक स्टेप लेते हैं, चीज़ों को और ज़्यादा समझते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो ऑल इन ऑल ये वीक ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है।
और हो सकता है कि कुछ लोग अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड और अपनी किसी स्किल को अपडेट करना चाह रहे हैं और नॉलेज को गेन करना चाह रहे हैं, या फिर आप ज़्यादा अपनी इनर वॉइस को सुनना चाह रहे हैं कि भाई आपके अंतर मन की आवाज़ क्या कहती है, जो भी प्रोफेशनल फ्रंट में आप अचीव करना चाहते हैं और उसके हिसाब से आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। एंड कुछ एक्वेरियस के लिए मैं सबकी बात नहीं करूंगी, हो सकता है कि या तो आप थोड़ी सी सीक्रेसी मेंटेन करना चाह रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई अभी टाइम नहीं है कि आप खुल के अपने प्लान्स शेयर करें, आप खुल के जो भी चाह रहे हैं या फिर जो भी कर रहे हैं अपने कुलीग्स को, वर्कर्स को बताएं, और इसलिए आप थोड़ा सा बैक सीट ले रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो भी लोग आपके साथ काम कर रहे हैं वो कहीं एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रख रहे हैं, वो चीज़ों को छुपा रहे हैं। ये कुछ ही एक्वेरियस के लिए होगा, लेकिन you know कोई ऐसे परेशानी वाली बात नहीं है या फिर कुछ नेगेटिव नहीं है अगर वो छुपा रहे हैं या फिर आप अभी नहीं रिवील करना चाह रहे हैं। ऑल इन ऑल फिर से कहूँगी ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है, लेकिन इस तरीके की एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। सबसे पहली चीज़ ये मनी का कार्ड है, तो मनी फाइनेंसेस एक फोकस एरिया या फिर मेन चीज़ आप लोगों के पर्सनल फ्रंट में रह सकता है। अब फिर से कहूँगी कि सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत टाइम से कोई परचेज़ करना चाह रहे थे और फाइनली इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई अब तो खरीद ही लेनी चाहिए और आप खरीद रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि you know आप अपने घर को रेनोवेट कर रहे हैं और उस पर खर्चा हो रहा है, तो ऑल इन ऑल हो सकता है कि किसी कंस्ट्रक्टिव चीज़ पे खर्चा हो रहा है या फिर आप कर रहे हैं, क्योंकि ये किंग का कार्ड है तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई मेल फिगर हैं जो कि बहुत प्रैक्टिकल हैं, रियलिस्टिक हैं, उनकी तरफ से एक सपोर्टिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, या फिर आप ही बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। कहीं होम फ्रंट, आपकी फैमिली इस वीक आप लोगों के लिए काफ़ी अहम या फिर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हुई दिख रही है, या फिर उनको आप प्रायोरिटाइज करते हुए दिख रहे हैं। तो ओवरऑल पर्सनल फ्रंट आपका ठीक-ठाक बढ़िया जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ओपन अप का कार्ड है। और देखिए ये पर्सनल प्रोफेशनल किसी भी फ्रंट के लिए हो सकता है, लेकिन पर्सनल सॉरी प्रोफेशनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको कहा एक सीक्रेसी या तो आप मेंटेन कर रहे हैं, आपके कोई कोई को वर्कर कर रहे हैं, और यहाँ पे ओपन अप का कार्ड कहता है कि जो भी आप महसूस कर रहे हैं, फील कर रहे हैं, आप उसको खुल के एक्सप्रेस करें, आप अपने तक ही चीज़ों को ना सीमित रखें। तो जितना आप you know एक लेटिंग गो वाली भी एनर्जीज में रहेंगे और ओपन अप होंगे चीज़ों के लिए, सिचुएशंस के लिए, उतना इस वीक को आप बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ चेंजेस आ सकते हैं, एक मूवमेंट, एक शिफ्ट रह सकता है। अब देखिए ये चेंजेस, मूवमेंट, शिफ्ट सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है पीछे किसी चीज़ में बहुत स्टक महसूस कर रहे थे, उसमें से आगे बढ़ रहे हैं और कहीं देखिए बहुत स्पीड के साथ, बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। एक ग्रोथ प्रोग्रेस भी रह सकती है कुछ के लिए, change of place, change of residence. Residence तो मैं नहीं कहूँगी क्योंकि ये प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है। चेंज ऑफ ऑफिस हो सकता है, चेंज ऑफ जॉब हो सकती है, change of project, change of team. Again changes सबके लिए डिफर करेंगे। एंड हो सकता है कि आप थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी एक रेस्टलेसनेस, एक एंग्शियस एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए ये एक पॉजिटिव कार्ड है, ये नेगेटिव कार्ड नहीं है। तो जो भी एंग्शियस रेस्टलेस एनर्जीज हैं वो कहीं बहुत किसी नेगेटिव चीज़ की वजह से नहीं रहती हुई दिख रही हैं। कितनी बारी चीज़ें पॉजिटिव हो रही होती हैं तो भी हम थोड़े से एंग्शियस हो जाते हैं क्योंकि हमें ऐसे लगता है कि बस ये जो ठीक ठाक चल रहा है ना, ये आगे भी ठीक ठाक रहे। तो ये भी एक रीज़न हो सकता है। और यहाँ पर देखिए कार्ड के हिसाब से मैं देखूँ तो थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, उसकी वजह से ये रेस्टलेसनेस ज़्यादा रह रही है। और इस चीज़ को अगर आप चेक करके करेक्ट करते हैं तो इस रेस्टलेसनेस को भी आप ठीक कर पाएंगे। और कहीं देखिए जैसे कि मैंने अभी आपको बोला कि आप इम्पल्सिव हो रहे हैं, तो आपको अगर लगे कि भाई जो भी सिचुएशन है उसमें इमीडिएट एक्शन लेने की ज़रूरत है तो ज़रूर आप इमीडिएट एक्शन लें, लेकिन जल्दबाजी किसी भी चीज़ को लेकर ना करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए लवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं रिलेशनशिप्स पे फोकस करने की बात करता है। अब ये रिलेशनशिप सबके लिए डिफर करेगा। कुछ पाइसेस के लिए उनके स्पाउस के साथ हो सकता है, कुछ के लिए उनके बच्चों के साथ रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए रोमांटिक रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए नेबर्स के साथ। अगेन कोई भी रिलेशनशिप हो सकता है जिस पे आप फोकस कर रहे हैं, या फिर हो सकता है कि ओवरऑल ही रिलेशनशिप्स आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रह रहे हैं। किसी खास इंसान के साथ अगर कुछ इशू मसला हो रहा था पीछे, आप लोगों का डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था, लड़ाई हुई या फिर किसी भी तरीके का डिस्टेंस आया, तो इस वीक चीज़ें रिजॉल्व होती हुई दिख रही हैं। आप दोनों के बीच में अगेन मैं कहूँगी एक रिकन्सिलिएशन होता हुआ दिख रहा है। I don't know इस कार्ड को कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर हैं उन्होंने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ है।
तो कहीं देखिए ये कार्ड रिकंसिलिएशन को भी रिप्रेजेंट करता है। तो फिर से अगर कुछ इशू मसले किसी खास इंसान के साथ रह रहे थे वो सॉर्ट आउट होते हुए दिख रहे हैं, और अगर कोई मसला कोई इशू नहीं था तो जो एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप्स हैं उनमें चीज़ें कहीं बेटर होती हुई दिख रही हैं, नेक्स्ट लेवल पे जाती हुई दिख रही हैं। स्पेसिफिकली अगर रोमांटिक रिलेशनशिप में आप हैं तो हो सकता है कि पार्टनर के साथ एक इंटीमेसी ज़्यादा हो रही है, फिजिकल इंटीमेसी भी होने के चांसेस हैं। नहीं तो अगेन कहूँगी जो भी रिलेशनशिप्स हैं वो और ज़्यादा क्लोज होते हुए दिख रहे हैं, या फिर आप अपने लव्ड वंस क्लोज वंस के साथ ज़्यादा इंटरैक्शंस कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, उनके साथ ज़्यादा आपकी आउटिंग हो रही है, ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग हो रही है। ऑल इन ऑल दोनों ही फ्रंट्स के लिए पॉजिटिव कार्ड्स हैं, दोनों ही फ्रंट्स आपके ठीक ठाक बढ़िया रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि ये वीक आपका ठीक ठाक बढ़िया रहता हुआ दिख रहा है। इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कमिंग टुगेदर का कार्ड है और बहुत क्लियरली ये कार्ड आपको मैसेज देता है, जितना आप जो भी लोग आपके आसपास हैं वो चाहे प्रोफेशनल फ्रंट हो पर्सनल फ्रंट हो, उनके साथ मिल के एक you know बहुत ही कोऑर्डिनेशन के साथ चीज़ों को करेंगे उतना इस वीक को आप बेहतर करेंगे। कितनी बारी होता है ना लव्ड वन के साथ कुछ इशू मसला हुआ और हम ईगो की वजह से उस बात को इतना पकड़ कर बैठ जाते हैं कि उनके साथ फिर हमारा मसला और बड़ा होता रहता है, हमारे और उनके बीच में दूरियां और बढ़ती रहती हैं। तो इस वीक you know आप ईगो या कोई भी और फैक्टर है जिसकी वजह से दूरी बढ़ रही है उसको उतनी अहमियत ना दें। अपने रिश्ते को, अपने रिलेशनशिप को, फिर से कहूँगी चाहे वो प्रोफेशनल फ्रंट में हो या पर्सनल फ्रंट में हो, उसको ज़्यादा अहमियत दें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो या फिर you know white आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड मंडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।